Hello everyone, count your lucky star की हिंदी एक्सप्लेनेशन का ये पार्ट नंबर थ्री है। अगर आप लोगों ने इस सीरीज़ के पिछले दो वीडियोस नहीं देखे हैं तो आई सजेस्ट कि आप उन्हें पहले देख लें। वैसे मैंने इंट्रो चेंज कर दिया है, एक बार आप पहले उसे देख लो। यहाँ पर हम देखते हैं कि गलती से शावयू शिनचैन को कार से ठोक देती है, बाद में वो उसे हॉस्पिटल भी ले जाती है। अगले दिन वेंशी हॉस्पिटल के बाहर रिपोर्टर्स से बातें कर रही होती है कि उसे तो शिनचैन की बहुत ही ज़्यादा फिक्र हो रही थी। वो तो इतनी ओवर एक्टिंग करती है कि दिखने से ही लग रहा था कि सब कुछ फेक है। शावयू वहाँ आती है एंड सारे रिपोर्टर्स को भगाती है कि ये हॉस्पिटल है, यहाँ पर आप शांति रखो। फिर शावयू जब वेंशी से मिलती है तो वेंशी कहती है कि मेरे सिंचन से तुम दूर रहना पनौती इंसान और उसका एडवांटेज लेने की कोशिश मत करना। शवयू को तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि उसको तो पता ही था कि वेंशी कैसी है। फिर शवयू शिनचैन से मिलने के लिए जाती है, जिसे देखकर तो सिंचन उसे अपने कमरे से बाहर निकाल देता है कि मुझे किसी से नहीं मिलना है। फिर उसके जाने के बाद कहता है कि वैसे मुझे पानी चाहिए था। रात में शवयू बहुत ही ज़्यादा परेशान थी, उसके गले से तो खाना ही नहीं उतर रहा था कि उसने शिनचैन के साथ कितना बुरा कर दिया। अगले दिन वो फिर से शिनचैन को देखने के लिए जाती है, जहाँ पर आज लुयांसी भी शवयू के साथ आता है। शिनचैन को हॉस्पिटल बदलना था क्योंकि वहाँ पर बहुत सारे रिपोर्टर्स आ रहे थे। शवयू तो उसका सामान बांध रही थी। लुयांसी को देखकर शिनचैन को अच्छा नहीं लग रहा था। वो शवयू से कहता है कि इन सारे कचरे को मेरे रूम से बाहर करो। लुयांसी नहीं चाह रहा था तो वो वहाँ पर तोड़फोड़ करने लगता है, जिसके कारण शावयू लुयांसी को बाहर कर देती है। वो तो चला जाता है। फिर शावयू कमरे को ठीक कर रही थी। शावयू जब रूरू से मिलती है तो वो कहती है कि मेरा बॉस शिनचैन आजकल कुछ ज़्यादा ही अनलकी हो गया है। पहली बात, मैगजीन सेल नहीं हो रही। दूसरी बात, स्टॉक फंड था वो भी घाटे में जा रहा है। तीसरी बात, उसके खिलाफ अभी भी बहुत सारे रूमर्स फैल रहे हैं। चौथी बात, उसका कार एक्सीडेंट हो गया है। रूरू कहती है कि ये तो तुम्हारे पास्ट जैसा है, जब से तुम उसके साथ काम करने लगी हो तब से ही ये सब कुछ हो रहा है। कहीं ये तो नहीं है कि तुम दोनों का लक चेंज हो गया है। पहले तो वो कितना लकी हुआ करता था। शावयू कहती है कि बकवास करना बंद करो। चीफ डिज़ाइनर सारा ने मुझे कंपनी को बचाने के लिए लूरेन का इंटरव्यू लेने को कहा है। आगे शावयू शिनचैन को खाना देने के लिए जाती है। उसका खाना खाकर शिनचैन कहता है कि तुम काम में अच्छी नहीं हो, पर आज मुझे पता चला कि तुम तो कुकिंग में भी अच्छी नहीं हो।
फिर ये दोनों ही उसी स्ट्रॉ वाले गेम को खेल रहे थे, जहाँ पर शिनचैन को बुरी और छोटी स्ट्रॉ मिल रही थी। उसका उल्टा शाव्यू को सिर्फ और सिर्फ अच्छी ही स्ट्रॉ मिल रही थी। तो शिनचैन कहता है कि ये कैसे हो सकता है, मुझे ये खेलना ही नहीं है। वो तो वहाँ से जाने लगता है। शाव्यू उसे समझाने के लिए जा रही थी पर वो गिरने लगती है। शिनचैन उसे पकड़ने जाता है पर इसी पकड़ा पकड़ी में वो पानी में गिर जाता है। पहले तो एक्सीडेंट की वजह से उसका गला टूटा था, अब तो उसकी टांग भी टूट जाती है। वो शवयू से कहता है कि तुम पनौती इंसान, मैं जब से तुमसे मिला हूँ तब से ही मैं Unlucky हो गया हूँ। शवयू कहती है कि मैं भी ऐसा ही सोचती हूँ। शिनचैन कहता है कि प्लीज़ मुझसे ना तुम दूर रहा करो। वो बाहर जाने वाली थी पर उससे पहले ही लुयांजी को जब पता लगता है तो वो भी वहाँ हॉस्पिटल में आ जाता है। ये दोनों ही जब बातें कर रहे थे तो शिनचैन उन दोनों को दूर से देख रहा था। वो शवयू को इशारा करके कहता है कि इस लड़के को यहाँ से पहले भगाओ। शवयू पेट दर्द का बहाना करके उसे कहती है कि क्यों ना हम कॉफ़ी पीने चले। इस तरह से वो लुयांजी को वहाँ से लेकर चली जाती है। जब वो वापस आती है तो वो कहती है कि गुस्सा मत करना, लुयांजी यहाँ पर इसीलिए आया था क्योंकि वो मेरी थोड़ी केयर करता है। शिनचैन कहता है कि तुमने मुझे इस झमेले में डाल दिया और वो इंसान तुम्हारी केयर करना चाहता है। पहले तो तुमने मुझे ये कहा कि तुम मेरी केयर करोगी, पर अब बाद में तुम दूसरे लड़कों को भी यहाँ हॉस्पिटल में लेकर आ रही हो। एक्चुअली शिनचैन ने हॉस्पिटल चेंज करवा लिया था ना, तो शाव्यू के अलावा इसके बारे में किसी को भी नहीं पता था। लुयांसी को जब पता लगता है कि शाव्यू लूरेन का इंटरव्यू लेना चाहती है तो वो इस काम में उसकी मदद करने लगता है, पर वो ये बात नहीं बताता कि लूरेन ही उसके डैड है। वैसे ये इंटरव्यू तो कैंसिल हो जाता है क्योंकि लूरेन कुछ ज़्यादा ही बिजी है। रात में वो थक हार कर वापस आ जाती है। तभी ही लुयांजी का उसे कॉल आता है कि कल तो हम उसका इंटरव्यू ले ही लेंगे। रूरू कहती है कि शाव्यू अचानक से ही तुम इतना लकी कैसे हो गई, तुम्हारे साथ तो सब कुछ अच्छा ही हो रहा है। तभी ही शाव्यू को उस किसके बारे में याद आता है तो वो कहती है कि पर मैं नहीं चाहती कि वो मेरी वजह से इतना Unlucky हो जाए। मैं अभी खुश हूँ क्योंकि मैं बहुत ही ज़्यादा लकी बन गई हूँ, पर मैं मेरे बॉस को ऐसी हालत में नहीं देख सकती। रूरू कहती है कि तो फिर क्यों ना तुम उसे एक बार और किस कर लो ताकि सब कुछ पहले जैसा हो जाए। फिर हम उसी सीन को देखते हैं जो कि हमने एपिसोड वन की शुरुआत में देखा था। शिनचैन कहता है कि तो तुम मुझे कब से ये बताना चाहती हो? शवयू कहती है कि आप समझो ये सब कुछ उस किस की ही वजह से स्टार्ट हुआ है। मेरा बैड लक आप में चला गया है और आपका जो गुड लक था वो मुझ में आ गया है। वो उसे दोबारा किस करने को बोल रही थी ताकि सब कुछ ठीक हो जाए। ये सुनकर तो शिनचैन कहता है कि मुझे इस बात पर यकीन ही नहीं हो रहा, तुम यहाँ से निकलो। वो तो अपने कमरे से शाव्यू को बाहर कर देता है।
शाव्यू तो फिर भी उसे समझाना चालू रखती है, जिसके कारण वो वहीं पर ही बेहोश हो जाती है, क्योंकि उसे लो ब्लड शुगर का अटैक फिर से आ गया था। जब वो थोड़ी देर के बाद उठती है तो शिनचैन उसे कैंडी बॉक्स देकर कहता है कि इसे हमेशा अपने साथ रखा करो। अब शाव्यू को उस कैंडी को देखकर पता लग जाता है कि उस दिन लुयांजी ने नहीं, पर शिनचैन ने ही उसको कैंडी खिलाई थी एंड उस थर की होस्ट लियू से भी बचाया था। वो उसे thank you कहती है। बाद में कहती है कि वैसे हम किस चीज़ के बारे में बात कर रहे थे, उसे याद आता है तो वो उसके लिप्स की तरफ इशारा करके बात करने लगती है। शिनचैन उसे चुप करा कर कहता है कि तुम्हें क्या और कोई काम नहीं है, अगर तुम ठीक हो गई हो तो क्यों ना तुम काम करने के लिए वापस चली जाओ। वो तो वहाँ से चली जाती है। अगले दिन जब फिर से वो शिनचैन को देखने के लिए आती है तो वो देखती है कि उसके पेरेंट्स शिनचैन के साथ हैं, क्योंकि रूरू ने उन दोनों को सब कुछ बता दिया था। उसके पेरेंट्स कहते हैं कि हमने रूरू से सुना है कि तुमने तुम्हारे बॉयफ्रेंड को ही कार से हिट कर दिया। शव्यू कहती है कि वो मेरा बॉयफ्रेंड नहीं है, पर पेरेंट्स उसकी बेटी की बात ना सुनते हुए शिनचैन से पूछने लगते हैं कि वैसे तुम दोनों ने डेटिंग करना कब स्टार्ट किया। शिनचैन कहता है कि तीन साल हो गए हैं। डैड कहते हैं कि तीन साल, इतना बड़ा राज छुपाया हमसे, मुझे कैसे नहीं पता चला। फिर उसकी माँ कहती है कि जब से मेरी बेटी पैदा हुई है तब से उसने आज तक किसी से प्यार नहीं किया है, क्या ये बात सच है? शिनचैन तो शाव्यू को अपने पास बुलाता है उसे किस करने के लिए, पर शाव्यू वहाँ से भाग जाती है एंड कहती है कि ये मेरा बॉयफ्रेंड नहीं है। वो तो अपने पेरेंट्स को जल्दी जल्दी बाहर करने लगती है। फिर वो शिनचैन से कहती है कि तुमने मेरे पेरेंट्स को ये सब कुछ क्या कह दिया। शिनचैन कहता है कि तुमने ही मेरी ये हालत की है, वैसे क्या ये सच बात है कि तुमने कभी किसी से प्यार नहीं किया? वो तो इस बात को लेकर उसका मजाक बनाने लगता है। आगे हम देखते हैं कि सुंदाली शिनचैन को कॉल पर बता रहा था कि सारा ने कंपनी में आपकी जगह ले ली है, आप कहाँ हैं? शिनचैन कहता है कि मुझे पता है कि उन लोगों ने मुझे कंपनी से निकाल दिया है। सुंदाली तो परेशानी के कारण कुछ ज़्यादा ही बड़बड़ कर रहा था तो वो कॉल को ही कट कर देता है। पिछली बार की तरह ये दोनों ही लूरेन का इंटरव्यू लेने के लिए जा रहे थे, पर उन लोगों का नंबर नहीं आता। श्राव्यू फिर हॉस्पिटल में शिनचैन से मिलने के लिए जा रही थी। दूर से शिनचैन उसको आते हुए देख लेता है तो वो जानबूझकर उसे कॉल करता है कि तुम कहाँ हो, मुझे भूख लगी है, जल्दी से मेरे लिए खाना लेकर आओ। श्राव्यू के हाथ में ऑलरेडी खाना था, वो अंदर जाने वाली थी, बट लुयांजी का उसे कॉल आता है कि लूरेन के साथ मैंने एक अपॉइंटमेंट फिक्स कर ली है। श्राव्यू कहती है कि मैं हॉस्पिटल में हूँ। लुयांजी तभी ही एक सेकेंड के अंदर वहाँ पर पहुँच जाता है एंड शाव्यू को लेकर वहाँ से चला जाता है। शिनचैन को तो ये देखकर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था। ये दोनों जब लूरेन से मिलने के लिए जाते हैं तो पिछली बार की तरह आज भी वो लोग नहीं मिल पाते। वैसे लुयांजी लूरेन का ही बेटा था, बट वो फेयरली शाव्यू की मदद करना चाहता था। शाव्यू रात में ही अपने आप से ही लूरेन का घर पता लगा लेती है एंड अगले दिन वहाँ पर पहुँच जाती है।
अब लुयांसी का पर्दाफाश हो जाता है कि वो तो लुरेन का ही बेटा है। ये जानकर शवयू खुश हो जाती है, उसे कोई झटका वटका नहीं लगता। आगे वो सुंदाली के साथ लुरेन का इंटरव्यू लेने के लिए जा रही थी तो सुंदाली कहता है कि कैमरे में बैटरी ही नहीं है। वो बहाना मारकर किसी को फ़ोन करता है। बाद में वो शवयू के पास आता है एंड उसे एक ईयरबड पहना देता है। अंदर से एक इंसान बोल रहा था कि जो मैं क्वेश्चन तुम्हें बता रहा हूँ वही क्वेश्चन तुम लूरेन को बताना। वैसे वो इंसान शिनचैन था। शवयू तो बिल्कुल वैसा ही करती है। शिनचैन जो भी क्वेश्चन कर रहा था शवयू उसे वो लूरेन को पूछ रही थी। शिनचैन लूरेन के जवाब को सुन रहा था। लूरेन को जो सही लगता है वो वही जवाब देता है। वैसे उसे पता था कि उसका बेटा ये सारे जवाब सुन रहा है। लास्ट में वो ये भी कहता है कि क्या तुम ठीक हो, पर शिनचैन कॉल कट कर देता है क्योंकि लूरेन के जवाब से वो शायद सेटिस्फाइड नहीं होगा। आगे शावयू सिंचन के पास खाना लेकर जाती है, तभी ही सारा उसे रात में ही काम दे देती है और उसे वो काम अगली सुबह चाहिए होता है। शावयू तो वहीं पर ही बैठकर काम करने लगती है, पर उसे कोई आइडिया नहीं आ रहा था तो वो वहीं पर ही सो जाती है। सिंचन जब देखता है कि ये तो यहीं पर ही सो गई है तो पहले वो उसका काम देखता है एंड वो उसे बाद में पूरा भी करने लगता है। अगली सुबह शावयू जब उठती है तो वो देखती है कि उसका काम तो पूरा हो गया है। वो उसे thank you कहती है। वो इतना ज़ोर ज़ोर से बोल रही थी कि शिनचैन कहता है कि ज़रा धीरे बोलो, बाजू में एक बुढ़ा सो रहा है, अगर वो उठ जाएगा तो वो मुझे डांटने लगेगा। शवयू तो वहाँ से ब्रेकफास्ट लेने के लिए चली जाती है। उसके बाद वहाँ एक नर्स आकर कहती है कि अब आप हॉस्पिटल से जा सकते हैं। वो तो बहाने मारने लगता है कि कल ही मुझे कोल्ड हुआ है। वो ऐसा इसीलिए कह रहा था कि अगर वो घर चला जाता है तो शावयू उसे नहीं मिल पाएगी। वो तो बस शावयू के साथ रहना चाहता है। नर्स कहती है कि फिर भी आपको जाना ही पड़ेगा क्योंकि सर्जरी के बहुत सारे पेशेंट हैं तो हमारे हॉस्पिटल में इतनी जगह नहीं है। शावयू ये बात सुन लेती है तो वो कहती है कि आपको क्या डिस्चार्ज मिलने वाला है? अब जब तुम ठीक हो गए हो तो क्या हम दोनों अपना लक एक्सचेंज कर ले? शिनचैन कहता है कि हाँ। शावयू उसे किस करने के लिए आगे बढ़ रही थी। शिनचैन उसे देख रहा था एंड उसके कान में कहता है कि मुझे इस हॉस्पिटल से जाना है। शावयू हड़बड़ी में वहाँ से भाग जाती है। उसके जाने के बाद शिनचैन बहुत ही ज़्यादा स्माइल कर रहा था। इसी के साथ ये वाला पार्ट होता है यहीं पर ही ख़त्म। Don't forget to like, share and subscribe. Thanks for watching. Bye bye.